वेलकम दोस्तो तो फिर से में एक नेटिंग की लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूँ आप थी सोच रहों कितने ज्यादा लेक्टिर तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आप सीक्योर्टि में काम कर रहे हों गई तो आप देखेंगे कि सबसे ज्यादा जो एशूस आत करे प्राइपि सेियर को होगी कही है ना कही आपके काफी ज्यादा काफी आते हैं वहुद्वा फब्ध इसक्का है कि काफी ज्यादा ऊते है 오른 पूर कोशिश 실छे ही traces तो मेरी पूरी कोशिश है कि मैं जो real-time जो scenario जाते हैं हमारे सामने या real-time जो issues हम लोग face करते हैं वह सब मैं आपके सामने रखने कोशिश करें ठीक है तो आज जो टास्क है मेरे पास वो यह है और मैं आप लोग को सजेस्ट करूँगा कि इस लेक्चर को आप दो बार देखें ठीक है क्योंकि यह बहुत लोग की समझ में नहीं आती यह बात ठीक है कि किस तरीके से नेटिंग काम करें तो आए क्या है सिनेर्यू क्या है क यह customer के पास दो server है ठीक है यह दो और वो चाहता है कि telnet service अलाओ कर दी जाए अब यह telnet के लाव़ कुछ भी हो सकता है लेकि मेरे लिए telnet की testing easy है तो मैं इसलिए telnet ले रहा हूँ from outside network ठीक है but the problem is customer is having single public IP customer के पास सिर्फ यही एक public IP है और उसके पास जो internal servers है वो यह दो है ठीक है तो बाहर से उसे telnet service access करानी तो इसको कैसे किया जाए इसका proper करने का तरीका है क्या वह मैं आपको दिखाना चाहूंगा तो सबसे पहले तो चलते है एस से पर ठीक है तो उसने क्या किया है उसने दो server दिये शो राउट सबसे पहले तो उसने कहा 172.16 1.10 1.10 ठीक है यह कहां पर है यह DMZ का पार्ट है और दूसरा server कौन सा बोला है 10.1.10 यह किस का पार्ट है दोस्तों यह inside का पार्ट है यह यहां पर देख लिए यह inside का पार ठीक है तो एक server DMZ में हो और एक server inside net रोक है तो इसको चलिए आई है किया जाए सबसे पहले object network मैं कहता हूँ web server name जो होते हो थोड़ meaningful होने जरूरी है तो lab environment आपको यह भी दे सकते है ठीक है तो web server मेरा जो DMZ में होस्ट उसका IP क्या है उसका IP है यह DMZ वालेगा ठीक है उसके बाद अब मैं इसकी एक object और बना लेता हूँ उसका नाम मैं रख देता हूँ sorry यह web server तो नाम दे रहा है इसका कुछ समझा नहीं रहा है तो सिर्फ server दिया जाए इसको web server तो नहीं है ठीक है एक inside रख लेते हैं और उसका IP है वह है 101110 ठीक है अब इसको भी सही करी लेता है जब काम हो रहा है तो थोड़ा और काइदिस हो जाए तो यह भी हमारा एक server है और यह DMZ में है और इसका IP हमारा यह है ठीक है show run object यह दोनों हमारे पास आ गया है अब हमें जो net करना है वो करना है 100.1.127.111 अब इसको कैसे क्या जाए तो सबसे पहले दोस्तों मैं करता हूँ inside वाले को ठीक है तो चलते हम inside अब netting करना है तो सबसे पहले कहां पर block करता है किस interface से तो inside यह बहुत जरूरी है चीजे समझना अगर आप यह नहीं समझेंगे तो फिर पता नहीं क्या क्या netting लगाएंगे और maximum cases में होता है क्या है जिन्हें पता नहीं होता है तो बस वो कुछ ना कुछ दो चार तरह की netting लगा देते हैं उन्हें से कोई एक चल रही होती है और customer का issue तो resolve हो जाता है लेकिन जो implement करने वाला उसा ही नहीं पता होता क्या आकर चल कैसे रहा है तो यह समझना बहुत जरूरी है ठीक है तो यहां पर static netting होगी IPO जो है 100.127.1.111 अब दोस्तों मैं यहां enter नहीं कर सकता क्योंकि अगर मैं यहां enter कर दिया तो फिर उस वाले यह जो मेरा पास server DMZ में हो उसकी netting मैं कैसे करूँगा ठीक है तो यहां मैं इसको क्या करूँगा मैं इसको port base लेकर चलूँगा उसके लिए मैं service define करूँगा ठ TCP service ठीक है उसके बाद मैं जो real IP है sorry real port है वह मैं define करूँगा तो मैं कौन सा port open करना चाहता हूँ 23 ठीक है फिर mapped port जो बाहर से user यह देखिया आप ही कह भी रहा है mapped port ठीक है तो जो वहां से user hit करे जिस port पर तो वह भी 23 रख लेता हूँ कोई बड़ा मसला नहीं है ठीक है तो मै मैंने क्या किया 23 को 23 के साथ मैप कर दिया ठीक है अब शूरन नैट भी देख लिए थोड़ा समझा जाएगा यह हो गया ठीक है सर्वर इंसाइड अम सर्वर आउट साइड की तरफ चलता हूँ अब यह नैट इंग कैसे की जाए देखिए यह DMZ का पार्ट है तो आपको यहां DMZ करना आउट साइड आउट साइड इस्टैक आईपी मेरा भी भी वही रहेगा क्योंकि सिंगल आईपी मेरे पास सर्विस कौन से TCP सर्विस अब दोस्तों यहां यह पूछता है रियल पोर् पोर्ट का मतलब जो सर्वर के लिए आएगा अभी में उसको समझाता हूँ ठीक है तो यहां 23 उसके बाद मैप्ड पोर्ट जो बाहर से एकसेस करें तो हमने पिछले सर्वर को 23 दे दिया था तो जब कस्टमर सॉरी जब बाहर जो भी यूजर्स है वह एकसेस करेंगे कस्टमर के सर्वर को और इस आईपी का यूज करके और वह बाहर से 23 पर हिट करेंगे तो वह उस सर्वर पर चले जाएंगे जो जो इंसाइड में रखा हुआ है लेकिन इंसाइड वाला है तो इसके लिए हम करते हैं 2323 दे देते हैं ठीक है और एंटर हम आपको एक बार और बता देता हूं यह हुआ क्या है ठीक है तो यह है ठीक है यह मेरा इंसाइड में था तो यह मैंने इंसाइड डिफाइन किया उ क्योंकि जब बाहर से कोई भी यूजर इस IP और 23 पोर्ट पर हिट करेगा तो यह 23 बाहर से आएगा वह इसको ट्रांसलेट करेगा इंटर्नल 23 में और यह 23 जो है जो मेरा प्राइवेट आइपी है इंसाइड का 10-1-1-10 उस पर जाकर ओपन हो जाएगा यह वाला पोर्ट ठीक है लेकिन जब DMZ के में बात करता हूँ तो इस केस में क्या होने वाला है इस केस में दोस्तों बाहर से कस्टमर जो बाहर से यूजर है वो हिट करेगा 2323 पर ठीक है यह AS से उसको ट्रांसलेट कर देगा टैलनेट में और यह टैलनेट कहां पर जाकर उपन हो जाएगा DMZ यानि इस वाले सर्वर के लिए तो IP बाहर से से यूजर किया जाएगा सिर्फ अलग अलग पोर्ट पर हिट किया जाएगा और इंटरनल वो टैलनेट सर्विस ही प्रोवाइड करेगा ठीक है अच्छा अब एक चीज एक बार ACL भी आप देख लिए कि किस तरीके से आउट टो इन इसका नाम देता हूँ मैं उसके बाद पर्मिट और TCP सर्विस मुझे यहां देनी है ठीक है और यहां एनी और डेस्टिनेशन तो अगर आप DMZ के लिए दे रहे हैं तो 172.16.1.10 एक्वल तो दोस्तों टीसीप any कुछ keyboard बड़ होंगा कि है ओके यह host आएगा क्या क्योंकि EPA है न तो यहां host ठीक है उसके बाद equal port 23 ठीक है यह आपने define कर दिय अब दूसरे के लिए क्या करेंगे अब एनी आएगा होस्ट आएगा उसके बाद 10 11 10 अब दोस्तों यहां क्या पोर्ड दिया जाएगा देखें इंटर्नल पोर्ड जो है वह हमने दोनों जंगा 23 दिया है तो यहां भी आपको 23 ही देना है आपको समझ आ रही होगी दोस्तों अगर कुछ भी इसमें डाउट है या कुछ भी आपको समझ नहीं आ रहा है तो प्लीज आप मुझे बता दीजेगा मैं कोशिश करूँगा कि और उसे बहतर अंदाज में एक्स्पेंड किया जाए ठीक है आप देख सकते हैं यहां दोनों ह इसके बाद ACL का नाम आ जाएगा फिर डिरेक्शन आ जाएगा और इंटरफेस हमारा आउटसाइड ही रहेगा क्योंकि आउटसाइड से होगा ठीक है अब आईए इसको एक बाद टेस्ट कर लेता है क्या चीजे चल भी रही है तो यह मैं इंटरनेट पर आ गया तो सब से प इससे बाहर आते हैं अब मैं जब 2323 पर हिट करूँगा तो मैं DMZ में जाना चाहिए अगर DMZ में पहुचता हो तो चीजे बिल्कु सही चल रही है यह देखिए यह मेरे पास DMZ का एकसे तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे एक IP के हेल्प से IP भी सेम है और सर्विस भी सेम है तो कैसे इसको जो है अचीव किया जाता है आई होब यह लेक्चर आपको पसंद आया होगा और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं अगले लेक्चर में ओकी अल्ला हाफिस